क्वेश्चन है अपने सामने, A B C D is a cyclic quadrilateral and B C is the diameter of the circle. If angle D B C is 29 degree then angle B A D. देखिए ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है, तो एक चतुर्भुज बना लेते हैं अपन वृत्त के अंदर, ठीक है। ये डायमीटर है, क्या है, बी सी, ठीक है। ये एंगल, ये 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 ए और ये डी हो गया। कोई दिक्कत इसमें? कोई दिक्कत नहीं, ये तो डायग्राम में बनाया। अपन को क्या दिया, डी बी सी, ये एंगल 29 डिग्री का दिया है। अच्छा ये एंगल कितने का होगा? अब बोलो सर ये एंगल तो 90 डिग्री का होगा, ये एंगल 90 डिग्री का होगा क्योंकि ये डायमीटर है, ये बी सी क्या है, डायमीटर, तो ये एंगल ऑफ सेमी सर्कल बन गया। ये 29 का हो गया, तो ये एंगल कितने का जाएगा, 61 का डिग्री का। अगर ये 61 का आ गया तो ये एंगल कितने का जाएगा, दोनों का सम कितना होता है, 180 डिग्री। दोनों का सम अगर 180 डिग्री होता है तो ये आ जाएगा 119 डिग्री का। और अपन से बी ए डी ये एंगल पूछा था, 119 करेक्ट आंसर, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं अगला question, question number two. Question number two में क्या दिया, the ratio of the incomes of A and B in the last year was four ratio three. देखो ये ए और बी की इनकम का रेशो क्या दिया, लास्ट ईयर क्या था, फोर रेशो थ्री था, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर क्या बोल रहा है, the ratio of their individual income in the last year and the present year was three ratio four. देखो ये ए की क्या हो गई, तीन से चार हो गई, और बी की क्या हो गई, बी की हो गई चार से पाँच, बी की हो गई पाँच से छः। ये लास्ट ईयर और ये प्रेजेंट ईयर, ये चीज़ बोल रहा है, कोई दिक्कत इसमें? कोई दिक्कत नहीं है। तो लास्ट ईयर की ये है, अगर प्रेजेंट ईयर की निकालना है तो कैसे निकालेंगे, देखो तीन से चार होने का मतलब क्या है, तीन में चार बटे तीन का गुणा कर दिया, ये तीन से तीन कट गया, चार आ गया। और पाँच से छः होने का मतलब क्या है, पाँच में छः बटे पाँच का गुणा कर दिया, या फिर अपन बोले कि पाँच की छः बटे पाँच गुना हो गई, जैसे तीन की चार बटे तीन गुना हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे इनकम कितनी थी, तीन थी, तीन में चार बटे तीन का गुणा किया है। यहाँ पे इनकम कितनी है, चार है, तो चार में चार बटे तीन का गुणा कर दो, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है, गुना ही तो करना है, करो। इसमें क्या है, यहाँ पे तीन है, तीन में कितने का गुणा करना है, छः बटे पाँच का गुणा करना है, करो। जैसे ही गुणा करेंगे और इसको सॉल्व करेंगे, देखो ये कट जाएगा दो बार में, ये आ जाएगा तीन, ठीक है। ये हो जाएगा पाँच चौको बीस दूनी चालीस, और ये हो जाएगा रेशो तीन तिरका नौ तीन सत्ताईस, ठीक है। अब अपन को एक चीज़ गिवन है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में क्या गिवन है अपन को, इनकी टोटल इनकम कितनी है, बारह चौबीस पॉइंट बारह लाख, कितनी है, चौबीस पॉइंट बारह लाख। और यहाँ से अगर टोटल देखें तो कितनी आ रही है, सिक्सटी सेवन यूनिट। तो सिक्सटी सेवन यूनिट का मतलब क्या है, चौबीस पॉइंट बारह लाख। इसको काट के देखते हैं कितने से कट रहा है, ये साफ कर दें, ठीक है, इसको काट के देखते हैं तो ये अपन देखेंगे छः से छः छः तीन अठारह, तीन बार में कट जाएगा, छः तीन अठारह तीन बार में कटेगा। इसको मल्टीप्लाई करो, छः सिक्सटी सेवन इंटू थ्री कितना आ रहा है, तो सात तीन इक्कीस और छः तीन अठारह और दो बीस, दो सौ एक आ रहा है। दो सौ एक इसमें से माइनस करो, ये जीरो, ये चार, ये जीरो, चार सौ दो, चार सौ दो बच रहा है, चार सौ दो बच रहा है। कितने टाइम, तीन बार कट गया। अब छः सत्ते बयालीस, सात छः बार में कट जाएगा। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, थर्टी सिक्स। एक यूनिट की वैल्यू अगर थर्टी सिक्स आ गई, अपन से क्या पूछा, अपन से पूछा बी की वर्तमान आय और ए की पिछले वर्ष की आय। तो बी की वर्तमान आय कितनी है, बी की वर्तमान आय है सत्ताईस यूनिट है, तो सत्ताईस यूनिट की वैल्यू निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे, सत्ताईस मल्टीप्लाई बाय छत्तीस कर लेते हैं, छः सत्ते बयालीस, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह और तीन सात इक्कीस, बारह और इक्कीस तैंतीस। ठीक है, तो ये हो जाएगा दो चार तीन सात छः तीन नौ, ये नौ सौ बहत्तर तो आ गई भैया, क्या नौ सौ बहत्तर नहीं, यहाँ पे पॉइंट लगा था तो ये पॉइंट थ्री सिक्स आएगा और ये हो जाएगी nine point seven two. Nine point seven two तो क्या आ गई बी की आय, ठीक है, अभी प्रेजेंट की। अब ए की पास्ट की निकालनी है, ए की पास्ट की कैसे निकालेंगे, देखो ए की क्या हुई है, प्रेजेंट में चार है तो पास्ट ईयर में कितनी है, तीन है। अगर यहाँ पे प्रेजेंट में चालीस है तो पास्ट ईयर में कितनी हो जाएगी, जीरो जीरो ही तो बढ़ानी है, चालीस है तो तीस हो जाएगी। तो तीस यूनिट की वैल्यू और निकालनी है, तो तीस यूनिट की वैल्यू निकालेंगे कितनी हो जाएगी, तीस अठारह और तीन तिरका नौ और एक दस, क्या आ जाएगी one zero eight zero, one zero eight zero. दो के बाद पॉइंट लगा जोड़ दो, यहाँ जोड़ लेते हैं इधर कहीं अच्छे से, क्या है वन जीरो एट जीरो और nine seven two point point हो जाएगा दो आठ सात पंद्रह, नौ और एक दस की जीरो, दो ट्वेंटी पॉइंट फाइव टू आ जाएगा, ट्वेंटी पॉइंट फाइव टू अपना करेक्ट आंसर। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया है, four man and five women can complete a work in fifteen days. देखो चार मैन है और पांच वुमेन है, काम कर सकती हैं कितने दिन में, पंद्रह दिन में कर सकती हैं, बराबर नौ मैन और छः वुमेन, नौ मैन और छः वुमेन कर सकते हैं कितने दिन में, दस दिन में कर सकते हैं। तो पहले इसी को सॉल्व कर लेते हैं, पाँच तीन पंद्रह और पाँच दूनी दस, तीचों को बारह एम आ जाएगा, इधर से आएगा नौ दूनी अठारह एम, अठारह एम में से बारह एम माइनस करेंगे बचेगा क्या सिक्स एम। इधर से करते हैं पाँच तीन पंद्रह डब्लू और छः दूनी बारह डब्लू, पंद्रह में से बारह माइनस करेंगे कितने बचेंगे तीन डब्लू, तो तीन डब्लू बराबर सिक्स एम आ गया, या फिर अपन बोल सकते हैं कि डब्लू बराबर टू एम आ गया, और डब्लू और एम का रेशियो क्या आ जाएगा टू अपॉन वन। ठीक है, ये निकल के आ गया अपने पास। डब्लू की जगह टू पुट कर दो, और एम की जगह वन पुट कर दो तो ये हो जाएगा नौ एकम नौ और छः दूनी बारह, और बारह और नौ कितना हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस इंटू दस करेंगे क्या आ जाएगा दो सौ दस, इक्कीस इंटू दस आ गया दो सौ दस, ठीक है। तो ये टोटल वर्क आ गया अपने पास दो सौ दस यूनिट। अब अपन से क्वेश्चन में क्या बोला है, to complete the same work in seven days, complete करना है किसको, सेम वर्क को कितने दिन में, सात दिन में, ठीक है। किस किस के द्वारा, how many women should be assist, women का नंबर पूछा है तो एक्स वुमेन मान लो, और वुमेन की एफिशिएंसी कितनी है दो, तो ये हो जाएगा टू, ठीक है। और फोर मैन, फोर और मैन की एफिशिएंसी कितनी है वन है, ठीक है। कोई दिक्कत, बिल्कुल दिक्कत नहीं है। अब कर लो इसको सॉल्व, तो ये कट जाएगा सात से इक्कीस कितने बार में, तीस बार में, ठीक है। और ये चार माइनस हो जाएगा, चार माइनस करेंगे तो कितना बचेगा छब्बीस, चार माइनस करेंगे तो बचेगा छब्बीस, मतलब टू एक्स बराबर क्या आ गया ट्वेंटी सिक्स आ गया। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा थर्टीन, और एक्स ही अपन से पूछा था, थर्टीन अपना करेक्ट आंसर, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन अगला है, a tap can fill a tank into five is to one by two hours because of leak it took eight is to one by four hours. देखिए पाइप अकेला कितनी देर में भर सकता है, five is to one by two hours का मतलब पाँच दूनी दस और एक ग्यारह बटे दो घंटे में, ठीक है। और पाइप लीकेज के साथ भर सकता है कितनी देर में, आठ चौको बत्तीस और एक तैंतीस बटे चार आवर्स में। दोनों का एलसीएम लेंगे क्या आ जाएगा ग्यारह इंटू तीन, ठीक है। इसको काटेंगे ग्यारह से कट जाएगा, बचेगा तीन इंटू दो छः, इसकी एफिशिएंसी आ गई। ये तैंतीस पूरा कट जाएगा, चार बचेगा, इसकी एफिशिएंसी आ गई। पाइप की एफिशिएंसी कितनी आ गई, छः आ गई, और पाइप और लीकेज की मिलाकर कितनी है चार है, तो लीकेज की कितनी आ गई एफिशिएंसी माइनस टू, लीकेज की एफिशिएंसी माइनस टू आ गई। अब अपन से क्या बोला, टोटल वर्क का थर्टी परसेंट करना है, टोटल वर्क का थर्टी परसेंट किसको करना है, लीकेज को करना है। लीकेज को दो, दो की एफिशिएंसी से ये एक जीरो से एक जीरो कट गया, ये हो जाएगा कितना तीन तिरका नौ इंटू ग्यारह, ग्यारह नौ निन्यानवे बटे बीस, नाइन्टी नाइन अपॉन ट्वेंटी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया है, the slant height and the radius of a right circular cone is ratio में दिए। स्लांट हाइट मतलब एल और रेडियस आर, किस रेशो में दिए twenty nine ratio twenty, and volume ये अपन को दिया है। देखो बच्चा वॉल्यूम के लिए अपन का फॉर्मूला क्या होता है, वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है one by three pi r square h, ठीक है। कौन की फॉर्मूला ये होता है, तो अपन को पहले एच चाहिए, एच कैसे निकालेंगे, एच निकालेंगे ट्रायंगल बना के। देखो एल क्या होती है, ये एल दी है, ये रेडियस है, तो ये कितनी हो जाएगी इक्कीस, बीस इक्कीस उनतीस का ट्रिपलेट होता है, बीस इक्कीस उनतीस का ट्रिपलेट होता है, तो एच आ गई अपने पास कितनी ट्वेंटी ट्वेंटी वन यूनिट, ठीक है। अभी ये रेशो में चल रहा है तो अपन इसको बदल लेते हैं, तो एल बराबर कर लेते हैं उनतीस एक्स आर बराबर कर लेते हैं ट्वेंटी एक्स और एच बराबर कर लेते हैं ट्वेंटी वन एक्स। ऐसा क्यों किया? क्योंकि अभी अपन को सॉल्व करना है तो तीन एक्स मिस हो जाएंगे, क्यूब व्यूब निकालने में दिक्कत आ जाएगी। ठीक है, वॉल्यूम की one by three pi R square, ठीक है, तो आर स्क्वायर का मतलब ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, एक्स अभी लिख लेंगे अपन, और एच है ट्वेंटी वन, और ये एक्स क्यूब बराबर क्या दिया है अपन को four eight three eight point four pi. ठीक है, तो सबसे पहले तो भैया पाई से पाई काटो, ये पॉइंट हटाओ, नीचे जीरो लगाओ, ठीक है, और ये एक जीरो और एक जीरो, ये दो जीरो और नीचे ही भेज दो। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। ये काटो तीन से सात बार में, सात से इसको काट लेते हैं, देखो सेवन सिक्स या फोर्टी टू, सात छः बयालीस, बचेगा कितना छः। ठीक है, सेवन नाइन या सिक्सटी थ्री, बचेगा कितना, यहाँ पे कुछ नहीं बच रहा, सेवन वन या सेवन और सेवन टू या फोर्टीन, ये काट गया। अब इसको चार से काट लेते हैं, तो चार से काटेंगे, चार एकम चार, बचेगा दो, सात चौको अट्ठाईस, बचेगा एक, चार दूनी आठ, बचेगा तीन, आठ चौको बत्तीस। ठीक है, तो एक्स क्यूब बराबर क्या आ गया अपने पास, सत्रह सौ अट्ठाईस किसका क्यूब होता है, बारह का क्यूब, और एक हज़ार किसका क्यूब होता है, दस का क्यूब। तो एक्स की डायरेक्ट वैल्यू अपन बोल सकते हैं कि आ गई बारह बटे टेन, बारह बाय टेन मतलब वन पॉइंट टू। एक्स की वैल्यू आ गई वन पॉइंट टू। अपन से क्या पूछा है, क्या पूछा है बताओ भाई, क्या पूछा है अपन से, पूछा है रेडियस क्या है ट्वेंटी एक्स, तो twenty into one point two करेंगे कितना आ जाएगा, बारह दूनी चौबीस और दो सौ चालीस, और एक के बाद पॉइंट, तो क्या आ जाएगा चौबीस। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया है, a loan is to be return in the two equal yearly instalment if the rate of interest is ten percent per annum. यही रुक जाओ, टेन परसेंट में दो इक्वल इंस्टॉलमेंट का केस क्या होता है, दस से ग्यारह पहले साल, दूसरे साल सौ से एक सौ इक्कीस। ठीक है, अब इक्वल इंस्टॉलमेंट की अगर बात हो रही है तो क्या करते हैं अपन, दोनों इंस्टॉलमेंट को इक्वल बनाते हैं, तो बनाओ ये इक्वल, ग्यारह से मल्टीप्लाई कर लिया, ग्यारह से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे ये एक सौ इक्कीस हो जाएगी, ग्यारह से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे ये एक सौ दस हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से अपन बात करें तो अमाउंट कितना दिया दो सौ दस रुपये, और मिला कितना, तो ये आ जाएगा दो सौ बयालीस रुपये। ठीक है, और इंटरेस्ट की अगर बात करें, इंटरेस्ट कितना मिल रहा है, तो इंटरेस्ट मिल रहा है बत्तीस रुपये। ठीक है, अब अपन को इंस्टॉलमेंट दी है, कितनी दी है इंस्टॉलमेंट दी है फाइव एट जीरो एट, एक सौ इक्कीस का मतलब क्या आ गया, एक सौ इक्कीस का मतलब फाइव एट जीरो एट। ठीक है, वन टू वन का मतलब क्या आ गया फाइव एट जीरो एट। ठीक है, तो या तो इसको एक सौ इक्कीस से डायरेक्ट काट लो, डायरेक्ट कट जाएगा, वैसे तो कट ही जाएगा, लेकिन अपन देखते हैं कितने से कटेगा। बारह पंजे साठ होता है तो बारह चौको अड़तालीस, चार टाइम में कटेगा, चार टाइम में कितना आएगा बारह, दिया जाएगा कितना, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार एकम चार, चार सौ चौरासी, इधर लिख लेते हैं एक का बराबर चार, ठीक है। ये बचेगा कितना, दस में से चार जाएंगे छः बचेगा, ये जीरो बचेगा, ये जीरो नहीं बचेगा, इधर बचेगा सात, तो सात और दो नौ बचेगा और ये आ जाएगा नौ सौ अड़सठ, ठीक है। नौ सौ अड़सठ कितने टाइम में जाएगा, तो एक से आठ यूनिट डिजिट देख लो, आठ बार में ही जाएगा, बारह अट्ठे छियानवे और एक अट्ठे आठ, तो एक यूनिट का मतलब क्या आ गया अड़तालीस। अपन से क्या पूछा, तो इस योजना में दिए जाने वाले कुल ब्याज का सिक्सटी परसेंट बताना है, तो ये अड़तालीस है, अड़तालीस में ब्याज कितना लग रहा है बत्तीस यूनिट, और इसका सिक्सटी परसेंट बताना है। क्वेश्चन यही है, बिल्कुल यही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो एक जीरो से एक जीरो तो पहले काट ही लो, ठीक है। अब कुछ कट रहा है क्या, कुछ नहीं कट रहा है, इसको पॉइंट लगाने में काम आ जाएगा। इसको कर लेते हैं मल्टीप्लाई, तो छः दूनी बारह की दो हासिल किया एक, छः तीन अठारह और एक उन्नीस, ठीक है। अब इसमें फोर्टी एट का मल्टीप्लाई और करना पड़ेगा, तो फोर्टी एट का मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो आठ दूनी सोलह, आठ अठाई चौंसठ और एक पैंसठ, आठ एकम आठ और छः चौदह, ठीक है। चार दूनी आठ, आठ चौको बत्तीस की दो, चार एकम चार और तीन सात, जोड़ो छः, आठ पाँच तेरह, चार दो छः और एक सात, सात और एक आठ, क्या आ गया एट सेवन थ्री सिक्स, और पॉइंट लगाएंगे। ये कुछ गड़बड़ हो गई क्या, बिल्कुल कुछ गड़बड़ हो गई, कुछ गड़बड़ कर दी, कुछ गड़बड़ कर दी। इनका मल्टीप्लाई यहीं कर लो पहले, किसका बत्तीस और अड़तालीस का, बत्तीस और अड़तालीस का करो, आठ दूनी सोलह, चार तिया बारह, आठ तिया चौबीस और चार दूनी आठ, चौबीस और आठ बत्तीस, छः, ये दो एक तीन, तीन दो पाँच, ये क्या आ गया पंद्रह सौ छत्तीस, ठीक है। अब इसमें क्या निकालना अपन को सिक्सटी परसेंट, सिक्स से मल्टीप्लाई कर लो, सो छः छः छत्तीस की छः हासिल किया तीन, छः तीन अठारह, उन्नीस बीस इक्कीस की एक हासिल किया दो, छः पंजे तीस और दो बत्तीस, छः एकम छः और तीन नौ, नौ सौ इक्कीस पॉइंट छः, नौ सौ इक्कीस पॉइंट छः आ रहा है, मतलब नौ सौ बाईस के करीब आ रहा है। पहले कुछ मिस्टेक कर दी थी अपन ने, कैलकुलेशन मिस्टेक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में ये देखो टेन थर्टी की वैल्यू डायरेक्ट पूछी है, तो टेन थर्टी की डायरेक्ट रख देते हैं, क्या होती है वन बाय रूट थ्री, और वन बाय रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगी वन बाय थ्री, ठीक है। साइन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाय टू और इसका स्क्वायर करेंगे one by four, cos forty five की वैल्यू होती है one by root two, square करेंगे तो वन बाय टू हो जाएगी, ठीक है। ये क्या दिया है सेक फोर्टी एट और ये कॉट फोर्टी एट, तो कॉट फोर्टी एट किस में कन्वर्ट हो जाएगा, कॉट फोर्टी टू किस में कन्वर्ट हो जाएगा, टेन फोर्टी एट में। और sec square theta minus tan square theta क्या होता है, वन होता है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा कॉस थर्टी सेवन और sine fifty three, sine fifty three और कॉस थर्टी सेवन दोनों की वैल्यू बराबर होती है, क्या होती है, फोर बाय फाइव। तो ये फोर बाय फाइव का स्क्वायर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सिक्सटीन बाय ट्वेंटी फाइव, ठीक है। इसी प्रकार साइन थर्टी सेवन और कॉस फिफ्टी थ्री की वैल्यू सेम होती है, क्या होती है, थ्री बाय फाइव। तो ये थ्री बाय फाइव का स्क्वायर हो जाएगा नाइन बाय ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ये क्या है, टेन एट्टीन और tan seventy two. Tan seventy two को अगर अपन कॉट में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, कॉट एट्टीन, कॉट एट्टीन हो जाएगा, कॉट एट्टीन टेन एट्टीन एक दूसरे से कट जाएंगे तो ये भी बना जाएगा। अच्छा ये देखो सोलह नौ पच्चीस और नीचे भी पच्चीस, तो पच्चीस से पच्चीस कट जाएगा तो बचेगा कितना, एक, तो एक और एक दो नीचे आ गया, ठीक है। एलसीएम ले लेंगे तो एक दो है, इसके नीचे क्या है, तीन है, और ये क्या है, चार दूनी आठ, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। एलसीएम लिया अपन ने, ये आ गया, इसके नीचे क्या है, तीन है, तो आठ तीन चौबीस, ये दो तो सबके नीचे है तो इससे तो कोई मतलब ही नहीं है, सिर्फ इससे मल्टीप्लाई करेंगे अपन आठ से, तो आठ चौको बत्तीस आ जाएगा। ये दो से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, ये एलसीएम का हिस्सा नहीं है, ये अलग से आया है ना, ये नीचे वाला है, तो तीन है, आठ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, प्लस इसके नीचे क्या है, आठ है, तो इसमें तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये क्या आ जाएगा, तीन, और इसके नीचे कुछ नहीं है तो आठ तीन चौबीस से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब इनको जोड़ लो तो ये आ जाएगा कितना, आठ दूनी सोलह तीन अड़तालीस नीचे आ जाएगा, और ऊपर आ जाएगा चार दो छः, चार दो छः तीन नौ और दो तीन पाँच, fifty nine upon forty eight, fifty nine upon forty eight, fourth option correct answer, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया है अपन को, इनके फैक्टर्स निकालने हैं। सबसे पहले इसको काटो, ये ग्यारह से, ग्यारह से काटा अपन ने, ग्यारह है लिख लिया, तो देखो ग्यारह सत्ते सतहत्तर बचेगा कितना, सात, फिर सतहत्तर से कट जाएगा और सतहत्तर ही बचेगा। तो सतहत्तर एक काम करते हैं, इसको सतहत्तर को लिख लेते हैं अपन ग्यारह इंटू सात, तो ग्यारह स्क्वायर हो जाएगा, इसके फैक्टर आ गया ग्यारह स्क्वायर। अब इसको ये भी ग्यारह से कट जाएगा, ग्यारह से इसको काटेंगे अपन, ग्यारह तीन तैंतीस बचेगा कितना, पाँच, ग्यारह पंजे पचपन, तो ये ग्यारह और इंटू पैंतीस को लिख सकते हैं अपन क्या, सात पंजे पैंतीस, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको देखो छः सौ पचहत्तर, छः सौ पचहत्तर काटो, पाँच से ही काटो तो पाँच एकम पाँच बचेगा कितना, एक बच रहा है, पाँच तीन पंद्रह, पचम पच्चीस, ठीक है, एक पाँच से कट गया। अब काटो फिर पाँच से ही कट जाएगा, तो पाँच दूनी दस और पाँच सत्ते पैंतीस, दो पाँच से कट गया और सत्ताईस को लिख सकते हैं अपन तीन की पावर नौ, तीन की पावर तीन, नौ नहीं तीन, ठीक है। इसको काटो तीस पच्चीस को, तो देखो पाँच छक्का तीस, जीरो पचम पच्चीस, एक पाँच से काटा, ठीक है। फिर इसको काटो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस और पाँच एकम पाँच, एक सौ इक्कीस, दूसरे पाँच से काटा और एक सौ इक्कीस बचा, मतलब ग्यारह स्क्वायर बच गया, ठीक है। अब अपन को जोड़ के ही लिखना है, तो ग्यारह की पावर दो, ग्यारह की पावर दो, चार और एक ग्यारह पाँच, ग्यारह की पावर पाँच हो गई, ठीक है। सात एक बार, दो बार, सात कितनी बार आ गया, दो बार आ गया, सात दो बार, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। पाँच एक दो तीन चार पाँच, पाँच कितनी बार आ गया, पाँच बार आ गया, और तीन कितनी बार है, तीन तीन बार है। बस अब क्या करना है अपन को, A B minus C D, A B कितना हो जाएगा, तीन पाँच पंद्रह, और सी डी कितना हो जाएगा, पाँच दूनी दस, पंद्रह माइनस दस कितना बचेगा, पाँच बचेगा। ये अपना करेक्ट आंसर, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया, a radius of spherical balloon inflated from 3.5 to 4.9 by pursuing into air, what is the percentage increase in the volume of original balloon. देखो वॉल्यूम ऑफ ओरिजिनल बलून की बात कर रहा है तो कितनी हुई, 3.5 से रेशो में काम कर लेते हैं अपन 4.9, ठीक है। सबसे पहले तो पॉइंट से पॉइंट काटो तो हटा दिया, और सात पंजा पैंतीस, सात सत्ता उनचास, मतलब क्या हो रही, पाँच से सात रेडियस करी जा रही है। कितनी करी जा रही, पाँच से सात रेडियस करी जा रही है, ठीक है। अब अपन को बात करना है आयतन की। आयतन क्या होता है, आर क्यूब के टर्म में आता है, क्यूब के टर्म में आता है, तो इसको तीन बार क्यूब करना पड़ेगा। तो पाँच का क्यूब क्या होता है, पाँच का क्यूब होता है एक सौ पच्चीस, और सात का क्यूब कितना होता है, थ्री फोर्टी थ्री, है ना। पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस, सात का क्यूब थ्री फोर्टी थ्री। तो अपन अगर देखें कितने का चेंज आ रहा है, इसमें से इसको माइनस कर लेते हैं, तो तेरह में से पाँच जाएंगे, आठ बचेंगे, इधर एक बचेगा और इधर एक बचेगा। क्या आ गया, एक सौ अठारह बढ़ गई, एक सौ अठारह बढ़ गई कितने पे, एक सौ अठारह क्या, दो सौ अठारह, एक सौ पच्चीस पे इंटू हंड्रेड। जैसे ही दो सौ अठारह आया, ये दो ऑप्शन तो ख़त्म हो गए क्योंकि हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा बढ़ रही है, है ना। अब ये दो ऑप्शन बचे तो इनको सॉल्व कर लेते हैं। पच्चीस चौको सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, ठीक है। पाँच से इसको काट लेते हैं, पाँच चौको बीस, बचेगा कितना, इधर एक बच रहा है ना, तो पाँच तीन पंद्रह, बचेगा कितना, तीन पाँच छक्का तीस, फोर्टी थ्री पॉइंट सिक्स का फोर में मल्टीप्लाई, तो चार छः चौबीस की चार हासिल किया दो, चार तीन बारह और दो चौदह, चार चौको सोलह और एक सत्रह, क्या आ गया one seventy four point four, third option correct answer, ठीक है।
आगे देखो अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया, the monthly expenses of a person is sixty six is to two by three percent. अच्छा, sixty six is to two by three का मतलब क्या होता है, दो बटा तीन, ये फ्रैक्शन वैल्यू, ठीक है। तो अपन को पता है एक चीज़ की इनकम बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि six six is to two by three percent more है सेविंग से। अगर सेविंग उसकी तीन है तो तीन पर दो ज़्यादा, पाँच उसका एक्सपेंडिचर है, तो उसकी इनकम कितनी हो जाएगी, आठ हो जाएगी। ये लाइन का ये मतलब हो गया, समझ में आया क्या? तीन पर दो ज़्यादा पाँच, तीन पर दो ज़्यादा पाँच, पाँच उसका एक्सपेंडिचर है, ठीक है। If her monthly income increase by चवालीस परसेंट, तो आठ का चवालीस परसेंट निकालो, ये क्या हो जाएगा, चवालीस परसेंट निकालते हैं तो आठ चौको बत्तीस के दो हासिल किया है तीन, आठ चौको बत्तीस और तीन क्या हो जाएगा पैंतीस, और दो के बाद पॉइंट लगाना है three point five two, three point five two उसकी इनकम बढ़ गई, ठीक है। और हर मंथली एक्सपेंस कितना बढ़ गया, सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट का मतलब क्या होता है, three by five, three by five मतलब पाँच रुपये पे कितना बढ़ गया, तीन रुपये बढ़ गया, पाँच रुपये पे तीन रुपये बढ़ गया, ये तो सही डाटा दिया। तो सेविंग कितनी बढ़ जाएगी, जीरो पॉइंट फाइव टू, ठीक है। और सेविंग की वैल्यू अपन को दी है कितनी, वन जीरो फोर जीरो, तो जीरो पॉइंट फाइव टू का मतलब क्या दिया, one zero four zero, one zero four zero दिया, ठीक है। तो पॉइंट हटाओ, दो जीरो और बढ़ा लो सबसे पहले, तो आसान काम। अब अपन को निकालना क्या है, आरंभिक व्यय। आरंभिक व्यय मतलब इनिशियल एक्सपेंडिचर, मतलब पाँच यूनिट की वैल्यू अपन को निकालनी है, पाँच यूनिट की वैल्यू निकालनी है तो इसको करते हैं सॉल्व। तो देखो फिफ्टी टू टू से कितना होता है, वन जीरो फोर जीरो, और ये दो जीरो, तो एक यूनिट के मतलब आ गया दो सौ, पाँच यूनिट का मतलब एक जीरो और है ना, दो डिजिट के बाद पॉइंट लगाए, दो जीरो लगाएंगे तो ये आ जाएगा दो हज़ार, दो हज़ार। एक यूनिट का मतलब दो हज़ार आ गया, अपन को पाँच यूनिट का मतलब चाहिए पाँच दूनी दस हज़ार, दस हज़ार अपना करेक्ट आंसर आ गया, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर अगला है अपने पास, इसमें क्या दिया, S and T are the points on the side of P Q and P R of a triangle P Q R. देखो ये एक ट्रायंगल पी क्यू आर बनाओ सबसे पहले, तो पी क्यू आर बना लिया। अब पी क्यू पर एस है और पी आर पर टी है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Such that P S into P R बराबर है क्या, P Q into P T के, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एंगल क्यू दिया है नाइन्टी सिक्स डिग्री, ये नाइन्टी सिक्स का दिया है, और पी एस टी पी एस एस टी, तो इसको जोड़ लेते हैं। पी एस टी ये दिया है क्या, P Q R P R Q, P R P R Q, ये इसको अगर थीटा बोलेंगे तो ये हो जाएगा क्या, theta plus thirty six degree. ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। अब अपन को इसको अगर देखें ध्यान से, इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, P S upon P Q बराबर P T upon P R. अरे इसको इधर भेज दिया, इसको इधर ले आए, ठीक है, तो ये क्या बन गया, ये थेल्स थ्योरम का स्टेटमेंट बन गया। और थेल्स थ्योरम का स्टेटमेंट अगर बन जाए तो उससे क्या समझ में आता है, उससे ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर हो जाता है, ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर हो जाता है, मतलब थीटा प्लस थर्टी सिक्स बराबर है किसके, नाइन्टी सिक्स के। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू आ जाएगी, थीटा की वैल्यू आ जाएगी कितनी आ जाएगी, इसमें से माइनस करो, ये जीरो और नौ में से तीन गए छः, थीटा आ गया अपने पास sixty degree, theta sixty degree आ गया। और अपन से एंगल कौन सा पूछा, एंगल पूछा Q P R, Q P R ये वाला एंगल पूछा, तो ये एंगल नहीं निकाल सकते क्या, बिल्कुल निकाल सकते हैं। ये नाइन्टी सिक्स पता चल गया, ये सिक्सटी पता चल गया, तो वन एट्टी माइनस करना है दोनों एंगल का सम, नाइन्टी प्लस सिक्सटी कितना हो जाएगा, ये छः नौ छः पंद्रह, और वन एट्टी में से माइनस कर दो तो ये जाएगा चार, और इधर सात में से पाँच गए दो, एक मिनट, नाइन्टी सिक्स चौबीस डिग्री क्यों आ रहा है ये, छः और नौ छः पंद्रह, दस में से छः गए चार बचे, ओह सिक्स ये चौंतीस है भैया, ये चौंतीस है, ये चौंतीस है, तो ये आ जाएगा सिक्सटी टू और ये हो जाएगा कितना वन फिफ्टी एट, और ये आ जाएगा बाईस डिग्री। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है। ठीक है, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में ये अपन को सॉल्व करना है, तो एक एक ब्रैकेट सॉल्व करते चलते हैं। तो ये हो जाएगा देखो सात दूनी चौदह और छः बीस बटे सात, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय इसको करते हैं, चार पंजे बीस और एक इक्कीस बटे पाँच, ठीक है, और इसको भी मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो थ्री बाई टू हो जाएगा, इसको रिवर्स करके लिख दिया। ठीक है, उसके बाद क्या है मल्टीप्लाई में ये, ये हो जाएगा नौ पन्ना पैंतालीस और एक छियालीस बटे नौ। ठीक है, अभी अपन ने कुछ सॉल्व नहीं किया। ठीक है, इसको डिवाइड ही रहने देते हैं, इसको करते हैं सॉल्व। तो ये हो जाएगा कितना, ये तो थ्री बाय फोर ही है, ये तीन दूनी छः और दो आठ बटे तीन, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय क्या है वन बाय टू, और ये डिवाइड है तो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं फोर बाय वन, ठीक है। अब थोड़ी सी काटा पीटी कर लेते हैं, कहीं तो हो रही हो तो, ये देखो ये हो रही है, ये तीन से ये तीन कट गया और ये चार दूनी आठ से चार दूनी आठ कट गया, तो ये कितना बचा, चार बचा, ठीक है, ये चार बचा, इसको मल्टीप्लाई का साइन कर देंगे तो ये हो जाएगा वन बाय फोर, ये क्या है फोर्टी सिक्स बाय नाइन है, ठीक है, ये थ्री बाय टू है, ये ट्वेंटी और भी कट रहा है क्या, सात दिया इक्कीस और पाँच चौको बीस, ठीक है, और ये कट जाएगा दो बार में, तो ये आ जाएगा कितना टू इंटू थ्री, ये बाय टू हट जाएगा। ये अपने पास सॉल्व करने पे वैल्यू आ गई, ठीक है, और कट रहा है ये कट जाएगा ट्वेंटी थ्री और ये टू, ठीक है, ये थ्री थ्री से ये नाइन कट गया और ये टू से ये टू कट गया, तो ट्वेंटी थ्री अपना करेक्ट आंसर आ गया। क्या करेक्ट आंसर यही है? बिल्कुल यही है, है ना। आसान क्वेश्चन था ये तो कैलकुलेशन वाला। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a circle is inscribed in a triangle P Q R. देखो ये ट्रायंगल पी क्यू आर बड़ा सा बना लेते हैं, इसमें एक सर्कल है जो टच करते हुए जा रहा है, ठीक है, triangle P Q R, Q R को कहाँ टच कर रहा है, क्यू आर को टच कर रहा है एस पे, पी आर को कहाँ टच कर रहा है यू पे, पी आर यू पे, और पी क्यू को टच कर रहा है टी पे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या बोल रहा है, पी क्यू बराबर क्या दिया है, Q R plus five, P Q दिया है क्या, Q R plus five, Q R plus five, तो अपन ने क्यू आर को क्या बोल दिया, एक्स, एक्स बोल दिया, ठीक है। यहाँ लिख लेते हैं पी क्यू बराबर क्या आ गया, एक्स प्लस फाइव आ गया, ठीक है, और पी क्यू दिया पी आर प्लस टू, तो पी आर को बोल दिया अपन ने बाय, बोल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बाय बोल दिया। और पी क्यू ई क्या है, पी क्यू ई है बाय प्लस टू, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अभी तो अपन ने कुछ करा ही नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या बोल रहा है, इफ द पेरीमीटर क्या दिया है पी क्यू आर का, ट्रायंगल पी क्यू आर का पेरीमीटर दिया थर्टी टू डिग्री, तो देख लेते हैं भैया क्या है, X plus Y plus P Q बराबर क्या दिया थर्टी टू, ठीक है। अब अगर अपन देखें पी क्यू क्या है, एक्स प्लस फाइव, तो इसको लिखो भैया एक्स प्लस फाइव, ठीक है। अच्छा, यहाँ से अगर इसको सॉल्व करें दोनों इक्वेशन को, दोनों इक्वेशन को अगर सॉल्व करें तो ये क्या आ जाएगा, वाई बराबर आ जाएगा एक्स प्लस थ्री, ये टू माइनस हो जाएगा तो वाई की जगह भी अपन लिख सकते हैं क्या, एक्स प्लस थ्री। इसे एक्स को उधर खिसका दिया और ये लिख दिया एक्स प्लस थ्री, तो अपना सब कुछ एक्स के टर्म में हो गया। ये पाँच और तीन आठ इसमें से माइनस कर लेते हैं, छत्तीस में से आठ माइनस करेंगे कितना बचेगा, ट्वेंटी एट। छत्तीस में से आठ माइनस करेंगे ट्वेंटी एट बचेगा। थ्री से इसको डिवाइड कर देते हैं तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी कितनी, सॉरी छत्तीस नहीं था, फिर मिस्टेक कर दी, ये बत्तीस था, बत्तीस में से कितना माइनस करना था, आठ माइनस करना था, तो बचता चौबीस, और चौबीस को करना था तीन से डिवाइड, तो यह आ जाता कितना, आठ। ठीक है, एक्स की वैल्यू आ गई अपने पास आठ। अपन से क्या पूछा, अपन से पूछा पी आर, पी आर क्या है, पी आर क्या है, बाय, और बाय क्या है अपने पास एक्स प्लस थ्री, तो एक्स की वैल्यू कितनी आठ, आठ और तीन क्या हो जाएगा ग्यारह, यह आ जाएगा ग्यारह। ठीक है, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया है, A B and C D are the two chord of a circle with centre O. देखो ये एक सर्कल बना लिया है ना, दो कॉर्ड हैं तो दो कॉर्ड बना ली, एक ये एक ये, क्या है ए बी और सी डी, ठीक है, और ए डी डायामीटर है तो ए डी डायामीटर बना लिया। ठीक है, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। अब क्या बोल रहा है, ए बी और सी डी को बढ़ाया जाता है, तो लो भाई ये बढ़ा दो, कहाँ मिल रहे हैं, पी पॉइंट पे मिल रहा है। एंगल ए पी डी, ये वाला एंगल कितना पच्चीस डिग्री है। ठीक है, angle D A P thirty nine degree है। ठीक है, the measure of angle C B D, C B D, ये एंगल अपन को बताना है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आसान सा क्वेश्चन है। सबसे पहले ये थर्टी नाइन है तो ये भी थर्टी नाइन होगा, एक ही सेगमेंट से बन रहा है एंगल, ये इसी कॉर्ड से बन रहा है ना दोनों एंगल, इसी कॉर्ड से एक ये भी बन रहा है ये भी बन रहा है थर्टी नाइन। ठीक है, अच्छा ये डायामीटर है तो ये पूरा एंगल कितना हो जाएगा, ये पूरा एंगल नाइन्टी डिग्री होगा, है ना। ये पूरा एंगल अगर नाइन्टी डिग्री होगा तो ये एंगल भी नाइन्टी डिग्री होगा, या फिर एक वो थ्योरम लगा लूँ कि एक्सटीरियर एंगल बन रहा है इस ट्रायंगल का, ट्रायंगल का इस ट्रायंगल का एक्सटीरियर एंगल बन रहा है, तो ये अगर नाइन्टी है तो इन दोनों का सम भी नाइन्टी होगा, या फिर यहाँ से देख लो कि ये नाइन्टी बन रहा है तो इन दोनों का सम नाइन्टी होगा, किसी भी तरीके से दोनों का सम नाइन्टी होना चाहिए। तो ये पच्चीस है, ये पच्चीस है तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्सटी फाइव। ठीक है, नीचे लिख लेता हूँ, ये एंगल हो जाएगा सिक्सटी फाइव डिग्री, ये वाला एंगल। ठीक है, ये एंगल आ गया अपने पास सिक्सटी फाइव डिग्री का।
अब ये पूरा एंगल का सम कितना होता है, वन एट्टी डिग्री। ये पूरे एंगल का इसका वन एट्टी डिग्री होता है, यहाँ से लेके यहाँ तक का। ये सिक्सटी फाइव आ गया तो इसको माइनस करके निकाल लो, तो वन एट्टी में से अगर सिक्सटी फाइव माइनस करें तो कितना आ जाएगा, पाँच, और इधर सत्रह में से छः जाएंगे, कितना बचेगा, ग्यारह, ठीक है, एक सौ पंद्रह। तो ये वाला एंगल आ गया एक सौ पंद्रह डिग्री। अब बचा अपना ये वाला triangle, triangle C B D, triangle C B D, ये एंगल थर्टी नाइन का है, ये एक सौ पंद्रह का, ये एंगल निकालना है। तो एक सौ पंद्रह प्लस थर्टी नाइन पहले तो जोड़ो, तो नौ पाँच चौदह चार हासिल किया एक तीन दो पाँच, और ये एक वन फिफ्टी फोर। अब वन एट्टी में से वन फिफ्टी फोर माइनस कर लो, छः, इधर आठ में से पाँच, सात में से पाँच जाएंगे, दो बचेंगे, ट्वेंटी सिक्स डिग्री आ गया। और यही अपन को निकालना था, ट्वेंटी सिक्स अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, आगे बढ़ जाओ। अगला question, if seven sine square plus four cos square, ये आसान सा क्वेश्चन है। देखो सेवन साइन स्क्वायर है, फोर कॉस स्क्वायर, तो सेवन साइन स्क्वायर को अपन ने क्या लिख लिया, three sine square theta plus four sine square theta, ठीक है, plus four cos square theta है। अगर इसमें से फोर कॉमन ले लें तो sine square theta plus cos square theta, और जो क्या बन जाएगा वन। तो इनडायरेक्टली अपने पास क्या बचा, three sine square theta plus four equals to five. ये फोर उस साइड जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो क्या बचेगा वन, और इसको भेज दो उस साइड बाय थ्री, और स्क्वायर रूट ले लो तो क्या आ जाएगा वन बाय रूट थ्री। तो साइन थीटा की वैल्यू क्या आ गई अपने पास, वन बाय रूट थ्री आ गई। ठीक है, कोई दिक्कत, बिल्कुल दिक्कत नहीं है। अब साइन थीटा की वैल्यू वन बाय थ्री आ गई, बना लो ट्राइंगल। ये थीटा, साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो ये कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी टू, है ना, टू का स्क्वायर तो फोर हो जाएगा, नहीं रूट टू आएगी, और रूट टू आ गई, रूट टू का square two plus one root three. ठीक है, अब क्या निकालना है अपन को, root three sec theta. Sec theta क्या होता है, root three by two, sec theta हो जाएगा हाइपोटेनियस अपॉन बेस, तो root three by root two, ठीक है, plus tan theta. Tan theta क्या होता है, perpendicular upon base, perpendicular upon base क्या हो जाएगा वन बाय रूट टू, ठीक है, अपॉन रूट टू, तो रूट टू कॉट थीटा क्या हो जाएगा, कॉट थीटा होगा बेस अपॉन परपेंडिकुलर, मतलब root two upon one minus root three cos theta क्या हो जाएगा, कॉस थीटा हो जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो क्या हो जाएगा two by root three, root two by root three. ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, कहीं कट रहा है कुछ, कहीं कट रहा है, ये कट रहा है, ठीक है, यहाँ से रूट टू नीचे से कॉमन आ जाएगा, तो क्या बचेगा रूट टू माइनस वन, ठीक है, और ये एक रूट टू इधर आ जाएगा तो इस रूट टू का भी इसमें ही मल्टीप्लाई हो जाएगा, और रूट टू का रूट टू मल्टीप्लाई होगा तो ये तो टू बन जाएगा, ये नीचे की फ्लेम हो गई। ठीक है, ऊपर क्या है three into root three into root three, three हो जाएगा, और थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, तो ये रूट टू से कट जाएगा, क्या बचेगा टू। तो अपने पास क्या आ गया two upon root two minus one, और इसको रेशनलाइज करेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा, क्या बच जाएगा root two plus one. Root two plus one कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, यही अपना करेक्ट आंसर। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़ जाओ अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया, in triangle A B C angle B is seventy eight degree, A D is a bisector of angle A meeting. देखो भाई ट्राइंगल बना लो पहले तो, ए बी सी, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, बाइसेक्टर ऑफ एंगल बी कितना दिया सेवेंटी एट, ठीक है। Bisector of angle A meeting B C at D, angle A का बाइसेक्टर बी सी पे कहाँ मिल रहा है, डी पे, ठीक है, ये एंगल बाइसेक्टर है। उसके बाद A E perpendicular to B C, चलो ये परपेंडिकुलर भी बना लो, परपेंडिकुलर कोई सी भी साइड बना लो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये परपेंडिकुलर हो गई, ठीक है। उसके बाद क्या बोल रहा है, एंगल डी ए ई, ये वाला एंगल, ओह ये एंगल दिया कितना ट्वेंटी फोर डिग्री का। अपन से क्या पूछा, ए सी बी, ए सी बी ये एंगल पूछा, तो ये तो आसान सी चीज़ है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। इन दोनों के डिफरेंस बाय टू से ये आता है, तो सेवेंटी एट माइनस इसको अगर अपन एक्स डिग्री मान लें बाय टू इक्वल्स टू क्या आता है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का टू में मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा फोर्टी एट, और सेवेंटी एट में से फोर्टी एट माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा एक्स, सेवेंटी एट में से फोर्टी एट माइनस करेंगे क्या आ जाएगा थर्टी डिग्री, जो कि क्या आ गई एक्स की वैल्यू। सिंपल सा क्वेश्चन था ये, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं थी, है ना। आगे देखो अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में ये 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 तो देखो वन माइनस कॉस, ये देखो सबसे पहले तो one minus sine square theta दिख रहा है, जो कि क्या बन जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा और प्लस कॉस थीटा है, ठीक है। इसको ही देखते जाना ध्यान से, अगर यहाँ से कॉस थीटा कॉमन ले लें अपन तो क्या बन जाएगा वन प्लस कॉस थीटा, ठीक है, और ये one plus cos theta one plus cos theta cut गया, ठीक है, कट गया। तो अपने पास इस लाइन में क्या बचा अकेला कॉस थीटा और नीचे बचा साइन थीटा, ठीक है। इंटू इस साइड आ जाओ, ये क्या है सेक थीटा है, कॉसेक स्क्वायर थीटा है, सेक थीटा और कॉसेक स्क्वायर थीटा, इसको साइन कॉस में बदल लो, सेक थीटा और कॉसेक थीटा को बदलेंगे तो ये आ जाएगा वन अपॉन कॉस थीटा मतलब कॉस स्क्वायर थीटा, और ये आ जाएगा one upon sine square theta, ठीक है। एलसीएम लेंगे तो ऊपर आ जाएगा साइन स्क्वायर थीटा और इधर आ जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा और ये दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। और ऊपर sine square theta plus cos square theta बन जाएगा वन, ठीक है। और cos square theta into sine square theta ऊपर जाके क्या बन जाएगा, वापस ऊपर भेज दो, तो ये मल्टीप्लाई में आ गया क्या, sec square theta into cosec square theta, ठीक है, ये आ गया। और इनका स्क्वायर रूट है तो स्क्वायर हटा दो, ठीक है। ये आ गया अपने पास, इस साइड क्या आ गया, sec theta into cosec theta, cosec theta, ठीक है। अब है नीचे टेन थीटा और कॉट थीटा, तो इसको भी साइन कॉस में बदल लो। ट्रिग्नोमेट्री का सबसे आसान तरीका, अगर कुछ नहीं दिख रहा तो साइन कॉस में बदल लो। तो ये क्या हो जाएगा, देखो टेन थीटा को sine upon cos, cot theta को कॉस अपॉन साइन, ये हो जाएगा साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर, और नीचे आ जाएगा क्या, कॉस इंटू साइन, ठीक है। कॉस इंटू साइन को अगर ऊपर लाना हो तो क्या बन जाएगा, सेक इंटू कॉसेक, ठीक है। Sine square theta plus cos square theta क्या हो जाएगा वन, और sec theta into cosec theta इधर आ जाएगा, जो इस पूरे से ये पूरा कट जाएगा। तो अपने पास से डायरेक्टली क्या बचेगा, cos theta upon sine theta, जो कि क्या होता है cot theta, cot theta correct answer, ठीक है। आगे बढ़ जाओ अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया, the angle of the elevation of the top of tower is पच्चीस रूट थ्री। देखो ये एक टावर है जिसकी हाइट कितनी है, पच्चीस रूट थ्री है, ठीक है। लेवल ऑफ द ग्राउंड एक इस साइड है और एक इस साइड है, दोनों अपोजिट है। एक 45 डिग्री का दिया और एक 60 डिग्री का दिया। अच्छा 45 वाला तो सिंपल सी चीज़ होगा, ये भी पच्चीस रूट थ्री होगी, दोनों साइड बराबर हो जाएंगी, ठीक है। क्यों, अरे ये भी 45 होगा और ट्रायंगल में दोनों एंगल अगर बराबर हो तो दोनों साइड बराबर होती हैं। 60 वाले में थोड़ी सी दिक्कत है, निकाल लेते हैं। देखो टेन सिक्सटी क्या होगा, टेन सिक्सटी होगा रूट थ्री, रूट थ्री बराबर क्या आ जाएगा, परपेंडिकुलर पच्चीस रूट थ्री अपॉन बेस, जो कि अपन ने मान लिया एक्स है, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, रूट थ्री से रूट थ्री कट गया और एक्स की वैल्यू आ गई पच्चीस, तो एक्स की जगह लिखा अपन ने पच्चीस। अब अपन से क्या पूछा, दोनों पॉइंट का डिस्टेंस ही तो पूछा है, तो दोनों पॉइंट का डिस्टेंस निकाल लेते हैं। देखो पच्चीस रूट थ्री, पच्चीस रूट थ्री और पच्चीस, पच्चीस रूट थ्री और पच्चीस इनको जोड़ेंगे तो पच्चीस तो कॉमन आ जाएगा, बचेगा क्या root three plus one. Root three की वैल्यू कितनी, one point seven three plus one, क्योंकि पॉइंट में आंसर निकालना है, तो ये हो जाएगा टू पॉइंट सेवन थ्री। तो पच्चीस का अपन को मल्टीप्लाई करना है किससे, टू पॉइंट सेवन थ्री से। तो करो ये मल्टीप्लाई, पच्चीस दिया, पचहत्तर की पाँच हासिल किया कितनी, सात, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, पच्चीस सत्तर एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर और सात कितने हो जाएंगे, एक सौ बयासी की दो हासिल किया अठारह, पच्चीस दूनी पचास, और आठ सिक्सटी एट, तो sixty eight point two five आ रहा है, sixty eight point two five लगभग सिक्सटी एट पॉइंट थ्री के पास ही है, तो ये अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया है, an article was sold for seven one six after offering a discount of ten point five percent. If the discount of six point five percent is given then the for how much should it be sold. देखो एक वस्तु को दस पॉइंट पाँच परसेंट का डिस्काउंट दिया, मतलब किस कितने में सेल किया, एट्टी नाइन पॉइंट फाइव परसेंट में, इसकी वैल्यू कितनी है सात सौ सोलह रुपये। ठीक है, तो यहाँ से सबसे पहले तो पॉइंट हटाओ, एक जीरो बढ़ाओ, अब क्वेश्चन सॉल्व करने में मज़ा आएगा। यहाँ से अपन देखें तो ये कितने टाइम कट जाएगा, पाँच से सिक्सटी लाना है तो बारह टाइम में, या फिर आठ सात आठ सात छप्पन आठ अठाई चौंसठ, एट से करते हैं तो एट में मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच अट्ठे चालीस की जीरो हासिल किया चार, आठ नाम बहत्तर और चार छिहत्तर की छः हासिल किया सात, आठ सात छप्पन नहीं आठ अठाई चौंसठ और सात इकहत्तर, वाह आठ बार में ही कट गया। तो ये आ जाएगा एक परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा आठ। ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा आठ सौ। हंड्रेड परसेंट कीमत आ गई अपने पास आठ सौ रुपये। अब क्या बोल रहा है, अगर सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट की छूट दी जाती, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट की छूट दी जाती मतलब कितने परसेंट में बेचना पड़ता, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट की अगर छूट दी जाती तो कितने परसेंट में बेचना पड़ता। यहाँ पर देखो सात परसेंट कम कर लो, सौ में से सात कम करेंगे नाइन्टी थ्री, तो ये आ जाएगा नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव। ये अपन को निकालना है, तो दो जीरो से दो जीरो कट गई, आठ पंजे चालीस की जीरो हासिल किया चार, आठ तीन चौबीस और चार अट्ठाईस, आठ नाम बहत्तर और चार छिहत्तर, और एक के बाद पॉइंट था तो यह जाएगा seven eight sixty eight, seven forty eight आ रहा, कुछ मिस्टेक कर दी क्या। देखो आठ पंजे चालीस की जीरो हासिल किया चार, आठ तीन चौबीस और चार अट्ठाईस हासिल किया दो, आठ नाम बहत्तर और दो चौहत्तर। ठीक है ठीक है ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया, if a ten digit number is seven five four six two A nine seven B six is divisible by seventy two then the following. देखो भैया इसमें फैक्टर क्या आते हैं आठ और नौ। ठीक है, तो आठ के लिए तो लास्ट के तीन डिजिट चाहिए, seven B six, seven B six. ठीक है, तो डिवाइड बाय आठ करना है, तो आठ नाम तो बहत्तर, ठीक है, दो पे तो जाएगा नहीं, अगर इसको तीन कर दें तो आठ नौ बहत्तर और आठ दूनी सोलह, तो एक तो तीन आ सकता है, ठीक है। और एक आठ सात छप्पन होता है, तो पाँच के लिए अपन को क्या चाहिए, बहत्तर दो और पाँच सात, आठ नाम बहत्तर और सात, ठीक है। तो ये आ जाएगा सात, सात पे काम बन जाएगा। तो तीन और सात दो डिजिट आ रहे हैं, वैल्यू आ रही है किसकी, बी की, ठीक है। अब ए की बात करें तो ए का तो और भी आसान काम है। ए का आसान काम क्यों है, क्योंकि ए क्या है, नाइन, और नाइन के लिए तो अपन को तरीका पता है, पाँच चार नौ हटाओ, ठीक है, सात और दो नौ हटाओ, ये नौ हटाओ, ठीक है, छः और छः बारह का मतलब तीन, और सात दस, दस का मतलब एक आ रहा है, एक आ रहा है यूनिट डिजिट। अब यहाँ अगर अपन तीन रखते हैं, इसकी जगह अगर अपन ने तीन रखा, तीन और एक चार, तो ये कितना होना चाहिए, पाँच होना चाहिए। तो ए की वैल्यू एक तो पाँच आ रही है किस पे, तीन रखने पे, बी तीन रखने पे, ठीक है। दूसरा अगर अपन यहाँ पे सात रखते हैं तो सात रखेंगे तो सात और एक आठ, तो इसकी वैल्यू कितनी आ रही, एक आ रही। दूसरी वैल्यू कितनी आ रही, एक आ रही है सात रखने पे, ठीक है। तो ये दो वैल्यू आ गई। अब अपन को सॉल्व करना, उस पर डिपेंड करेगा आंसर। क्या निकालना है अपन को, अंडर रूट, अंडर रूट के संग पहले ये वाली रखते हैं, तो आठ पंजे चालीस, बी की कितनी, चार दिया बारह, तो ये कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी अट्ठाईस, अंडर रूट अट्ठाईस, ठीक है। ये आंसर अपना हो सकता है। इसको और चेक करते हैं, इसमें क्या है, इसमें देखो ये आठ एक आठ और ये सात चौको अट्ठाईस, तो ये तो रूट के अंदर नेगेटिव आ रहा है, अट्ठाईस बड़ा है ना, तो ये नेगेटिव आ रहा है, तो ये वैल्यू पॉसिबल नहीं हो सकती। तो एक ही आंसर हो सकता है, वही आंसर लगाएंगे अपन, ठीक है। आगे देखो अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में क्या दिया है, if the amount obtained by A investing nine one zero for three years at the rate of ten percent per annum on a simple interest is equal to the amount obtained by investing in a certain sum of money for five years at eight percent per annum on simple interest, then ninety percent of the sum invested was B. यदि ये ए द्वारा साधारण ब्याज वार्षिक दस परसेंट ब्याज की दर से तीन वर्षों के लिए इक्यानवे सौ का निवेश करके प्राप्त की गई धनराशि बी द्वारा साधारण ब्याज पर आठ प्रतिशत ब्याज की दर से पाँच वर्षों में एक निश्चित राशि निवेश करके प्राप्त की गई राशि के बराबर है, तो बी द्वारा निवेश की गई राशि का नब्बे परसेंट ज्ञात करो। देखिए क्या बोल रहा है, ए ने दस परसेंट पे कितने साल के लिए, तीन साल के लिए इन्वेस्ट किया, ठीक है, और बी ने क्या किया, बी ने पाँच साल के लिए आठ परसेंट पर इन्वेस्ट किया, तो दोनों का अमाउंट बराबर आ रहा है, दोनों का अमाउंट बराबर आ रहा है, तो ये इंटरेस्ट हो गया, ये प्रिंसिपल हो गया, इंटरेस्ट और प्रिंसिपल अमाउंट। ये क्वेश्चन बोल रहा है, तो इसको सॉल्व करना है अपन को भैया, ठीक है। तो ये एक जीरो से एक जीरो कट गई, क्या बचा वन बाय टेन, और ये फाइव एट या फोर्टी, तो ये एक जीरो से एक जीरो ये कट गई, तो ये क्या बचा फोर बाय टेन, ठीक है। इसका एलसीएम ले लेते हैं, ये कॉमन आ जाएगा, ये क्या बचेगा ten plus three thirteen by ten, और इधर से ये आ जाएगा कितना ten plus four, B common आके फोर्टीन बाय टेन, ठीक है, और ये टेन से टेन कट गया, ठीक है। तो अपने पास ए अपॉन बी आ गया, क्या आ गया फोर्टीन अपॉन थर्टीन। अब ए का अमाउंट अपन को पता है, पता है ना ए का अमाउंट, फोर्टीन यूनिट का मतलब पता है कितना नाइन वन जीरो जीरो, ठीक है। तो इसको काटते हैं, देखो भाई चौदह पंजे सत्तर, चौदह छः, चौदह छक्के चौरासी, बचेगा कितना छः और एक सात, और चौदह पंजे सत्तर और एक जीरो, तो एक यूनिट का मतलब कितना आ गया छः सौ पचास। अपन को क्या निकालना है बी का मतलब, तो तेरह यूनिट की वैल्यू निकालनी है, तेरह thirteen into six five zero, तो तेरह शून्य शून्य तेरह पंजे पैंसठ के पाँच हासिल किया छः, तेरह सिंह अठहत्तर और छः आठ छः चौदह एट्टी फोर, ये कितना आ गया आठ हज़ार चार सौ पचास। ये तो टोटल अमाउंट हो गया, लेकिन अपन को क्या चाहिए नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट चाहिए, तो नाइन्टी परसेंट निकाल लो। ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गए, नौ से इसमें मल्टीप्लाई कर लो, नौ पन्ना पैंतालीस की पाँच हासिल किया चार, नौ चौको छत्तीस, सैंतीस अड़तीस उनचालीस चालीस की जीरो हासिल किया चार, नौ आठ बहत्तर और चार छिहत्तर, क्या आ जाएगा सेवन सिक्स जीरो फाइव, ये करेक्ट आंसर आ गया। अच्छा इसमें एक तरीका और लगा सकते हैं अपन से, नाइन्टी परसेंट पूछा है ना, नाइन्टी परसेंट पूछा तो जो भी होगा वो नाइन से तो मल्टीप्लाई होगा ही होगा आंसर। अगर नाइन से मल्टीप्लाई होगा, अपन चेक करते हैं, चार पाँच नौ, ये नाइन का मल्टीपल नहीं है, सात आठ पंद्रह छः, ये भी नाइन का मल्टीपल नहीं है, पाँच चार नौ, ये भी नाइन का मल्टीपल नहीं है। इधर देखो सात छः तेरह पाँच अठारह, अठारह मतलब नौ, ये नाइन का मल्टीपल है। अगर अपन पहले ही नाइन का मल्टीपल चेक कर लेते तो यही अकेला आंसर होगा, बाकी आंसर हो ही नहीं सकते। तो इस क्वेश्चन में इतना सब सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं थी, कोई ज़रूरत नहीं थी। अपन डायरेक्टली नाइन का मल्टीपल अगर चेक कर लें तो अपना काम हो ही गया था, है ना। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में क्या दिया, a person makes an article at thirty six percent above the cost price and offer a thirty percent discount mark price, what is the loss और गेन परसेंट। तो ये तो सक्सेसिव का क्वेश्चन हो गया डायरेक्टली। देखो भाई थर्टी सिक्स परसेंट अबव कर रहा है, माइनस कर रहा है थर्टी, और माइनस आ जाएगा क्या thirty six into thirty upon hundred, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो कट गया, इसका मल्टीप्लाई करो, ये क्या आ जाएगा सिक्स माइनस यह जाएगा तीन छः अठारह की आठ हासिल किया एक, तीन तिरका नौ और एक दस और टेन पॉइंट फाइव, तो ये जाएगा माइनस का, इसमें से माइनस करेंगे टेन पॉइंट एट में से छः माइनस करो, ये जाएगा आठ और दस में से छः जाएंगे चार, माइनस का फोर पॉइंट एट परसेंट। कौन से ऑप्शन में दिया है, लॉस हो रहा है भैया उसको चार पॉइंट आठ परसेंट का, ठीक है। आगे देखो अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में क्या दिया, इफ थ्री टेन थीटा बराबर ये टू रूट साइन थीटा, तो देखो थ्री टेन थीटा को अपन क्या लिख सकते हैं, sine theta upon cos theta बराबर क्या, two root three sine theta. Sine theta से साइन थीटा कट गया, रूट थ्री से ये कट गया रूट थ्री टाइम्स, और ये आ गया अपने पास क्या थ्री बाय टू बराबर कॉस थीटा, ठीक है। अच्छा cos root three by two के कब होता है, थीटा बराबर यहाँ से आ जाएगा थर्टी डिग्री, थीटा बराबर आ गया अपने पास थर्टी डिग्री। अगर थीटा बराबर थर्टी डिग्री आ गया तो क्वेश्चन तो ख़त्म ही हो गया, है ना। अब अपन से क्या पूछा, अपन से पूछा cosec square two theta, cosec square two theta पूछा, ठीक है। अच्छा यहाँ बना लेते हैं अपन, ये थर्टी ये सिक्सटी, सिक्सटी की बना लेते हैं टेबल, क्योंकि कोसेक कॉट टेन सब पूछा अपन से। कोसेक थर्टी कॉस थर्टी क्या होता है, root three, root three by two, ठीक है। तो ये वन है ना। अब अपन से क्या पूछा, कोसेक स्क्वायर टू थीटा मतलब sixty, cosec two theta, cosec theta क्या हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री की बात कर रही है, तो ये हो जाएगा हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर। हाइपोटेनियस क्या है टू, टू का स्क्वायर फोर, परपेंडिकुलर क्या है रूट थ्री, रूट थ्री का square three, plus cot square two theta, cot square two theta मतलब cot theta, cot sixty, sixty degree की बात हो रही है, ये थर्टी थीटा आया था, टू थीटा मतलब सिक्सटी डिग्री की बात हो रही है, ये बात पे क्लियर रहना मतलब है ना। तो ये हो जाएगा बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो बेस क्या है वन और परपेंडिकुलर है तो रूट थ्री, जिसका स्क्वायर करेंगे थ्री आ जाएगा, ठीक है। साइन स्क्वायर थीटा, ये साइन स्क्वायर थीटा पूछा है मतलब थर्टी डिग्री के लिए बात हो रही है, और साइन थर्टी क्या होता है वन बाय टू का स्क्वायर करेंगे वन बाय फोर आ जाएगा। और tan square two theta, tan square two theta करेंगे परपेंडिकुलर फोर रूट थ्री का स्क्वायर थ्री बाय वन, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, चार और एक पाँच, ये जाएगा क्या फाइव बाय थ्री, ठीक है। और ये आ जाएगा कितना, इसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा चार इधर, तो चार तीन बारह और एक तेरह, अपॉन में ही रहने दो अभी, क्या है तेरह बटे चार, ठीक है। तो ये हो जाएगा ऐसे फाइव बाई थ्री और फोर बाई थर्टीन, जो कि हो जाएगा फाइव फोर जा ट्वेंटी, तेरह तीन उनचालीस, twenty by thirty nine, twenty by thirty nine अपना करेक्ट आंसर, ठीक है।